साथियों नमस्कार, infirmative classes के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में साथियों मैं आपको cet के एडमिट कार्ड आप किस प्रकार से निकाल सकते हैं और वो भी अपने मोबाइल से, तो शुरू से लेकर अंत तक आपको एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड करके दिखाऊंगा, बिना किसी रोल नंबर, बिना किसी नेम और बिना किसी एप्लीकेशन आईडी के द्वारा। तो आपको सबसे पहले देखिए क्या करना है, सबसे पहले आपको गूगल ब्राउजर ओपन कर लेना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर एस एस ओ सर्च करना है, यानी एस एस ओ यहाँ पर मैंने सर्च कर रखा है तो इसको मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। जैसे ही मैं एस एस ओ सर्च करता हूँ तो हमारे पास में यहाँ पर एक सिंगल साइन ऑन एक ऑप्शन आ जाता है, इस पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। इस पर मैं जैसे ही क्लिक करता हूँ तो S S O I D आपसे मांगी जाएगी और S S O I D और कैप्चा कोड आपको यहाँ पर फिल कर देना है। कैप्चा कोड और S S O I D fill करने के बाद में आपको लॉगिन वाले बटन पर क्लिक कर देना है। देखिए यहाँ पर ये ओपन हो चुका है, तो लॉगिन वाले बटन पे यहाँ पर थोड़ा सा एक बार मेरे को रोटेट करना पड़ेगा, ऐसे यहाँ पर मैं नहीं भर सकता हूँ तो आपको भी सही समझ में आ जाएगा। यहाँ पर आपको S S O I D और नीचे पासवर्ड है, तो मैंने पहले से ही यहाँ पर सेव करके रखा है, तो मैं यहाँ पर इसे कंटिन्यू कर देता हूँ और ये दोनों S S O I D और पासवर्ड यहाँ पर आ चुके हैं। अब यहाँ पर मैं कैप्चा कोड है वो डाल देता हूँ, तो कैप्चा कोड मैंने यहाँ पर डाल दिया है और उसके बाद में मैंने यहाँ पर लॉगिन पे क्लिक कर दिया है। इसके बाद में मैं वापस से फ़ोन को रोटेट कर लेता हूँ ताकि आपको सही तरीके से समझ में आ जाए, जैसा कंप्यूटर में होता है उसी हिसाब से आप अपने मोबाइल से भी ऐसा करके निकाल सकते हैं एडमिट कार्ड को। अभी देखिए आपकी S S O I D है ये लॉगिन हो रही है। इतने में आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर मेरे बताने का तरीका आपको अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। इसके बाद में आपको ये जो पहला ही ऑप्शन दिख रहा है यहाँ पर रिक्रूटमेंट पोर्टल, अगर आपको ये रिक्रूटमेंट पोर्टल यहाँ पर नहीं शो हो रहा है आपकी S S O I D open होने के बाद में, तो आप यहाँ पर सर्च करके लिख लीजिए R E C R U I, इतना लिखते ही आपका ये रिक्रूटमेंट पोर्टल है यहाँ पर आ जाएगा और इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो देखिए यहाँ पर एक एडमिट कार्ड का ऑप्शन आ रहा है, ऊपर आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, यहाँ पर एक एडमिट कार्ड का ऑप्शन आ रहा है, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ, गेट एडमिट कार्ड इस यहाँ पर आ रहा है। देखिए अभी मैं क्लिक करूँगा तो आपको दिखाई देगा, ये देखिए गेट एडमिट कार्ड, इस पर आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। इस पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए आपके पास में जो भी आपके S S O I D पे आपके एडमिट कार्ड आए हुए हैं वो यहाँ पर दिखा देगा। Common eligibility test graduation level 2022, common eligibility test graduation level 2022 R S M S S B परी, ठीक है, आर एस एस बी परी। तो इसके बाद में यहाँ पर आपको क्लिक करना है गेट एडमिट कार्ड पे। गेट एडमिट कार्ड में जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका एडमिट कार्ड है वो डाउनलोड हो जाएगा। ये देखिए आपका एडमिट कार्ड है डाउनलोड हो चुका है, जिसमें बहुत सारे निर्देश भी दिए गए हैं। इन निर्देश को हम एक दूसरे वीडियो में पढ़ेंगे ताकि ये वीडियो लंबा नहीं हो और आप लोगों ने अगर एडमिट कार्ड निकाल लिया है तो आप इसे देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर से आप इस थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, फिर डाउनलोड वाले पे क्लिक करेंगे तो आपका ये डाउनलोड हो जाएगा, कंटिन्यू डाउनलोड। क्योंकि मैंने पहले से डाउनलोड कर लिया इसलिए मैं डाउनलोड अगेन नहीं कर रहा हूँ। तो आप लोग भी अपना एडमिट कार्ड इस प्रकार से निकाल सकते हैं। आज के इस वीडियो में साथियों इतना ही। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।